घनानंद का जीवन वृत्त, इसकी पीडीएफ फाइल अगर आपको डाउनलोड करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। तो अब देखिए, घनानंद जो थे, इनका जन्मकाल संवत 1730 के आसपास है, ये संवत दिया हुआ है। और इनके जन्म स्थान और जनक यानी पिता के बारे में कुछ भी ज्ञात नहीं है। प्रारंभिक जीवन दिल्ली तथा उत्तर जीवन वृंदावन में बीता, यानी कि पहला जो पहले का जीवन इनका था वो दिल्ली के आसपास बीता और बाद का जीवन वृंदावन में बीता। जाति के कायस्थ थे घनानंद। साहित्य और संगीत दोनों कलाओं में असाधारण विद्या प्राप्त थी। ये कहा जाता है कि ये शेर जो शहंशाह थे मोहम्मद शाह रंगीले, उनके दरबार में ये मीर मुंशी थे और सुजान नामक एक नर्तकी थी, वैश्या थी, उस पर आसक्त थे, वो उसके दरबार में नाचती थी। एक दिन दरबारियों ने बादशाह से कह दिया कि मुंशी जी गाते बहुत अच्छा हैं। उसने इनका गाना सुनने की हट पकड़ ली, पर ये गाना सुनाने में अपनी अशक्ति का ही निवेदन करते रहे। अंत में बादशाह से कहा गया, मतलब जब गाना सुनाने कहा तो उन्होंने कहा नहीं नहीं मैं नहीं गा सकता, नहीं नहीं मैं नहीं गा सकता। तो अंत में बादशाह से कहा गया कि यदि सुजान बुलाई जाए तो ये गाना जरूर सुनाएगा। तो सुजान बुलाई गई और उन्होंने उसकी ओर उन्मुख होकर सचमुच गाया, यानी कि मुंह सुजान की तरफ करके गाया, और ऐसा गाया कि सारा दरबार झूम उठा, मंत्रमुग्ध हो गया। अब बादशाह ने आज्ञा की अवहेलना के अपराध में इन्हें दिल्ली से निष्कासित कर दिया, क्योंकि इन्होंने राजा के सामने पीठ करके गाया था और नर्तकी के सामने मुंह करके गाया था। ये, ये राजा ने अपना अपमान समझा और मोहम्मद शाह रंगीले ने इनको दिल्ली से बाहर निकाला। अब सुजान ने इनका साथ नहीं दिया, वहां से वे वृंदावन चले गए और निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित हो गए। श्री वृंदावन देव से दीक्षा ग्रहण कर ली। इनका सखी भाव सूचक नाम बहुगुणी था। अब घनानंद का एक और नाम बहुगुणी था, सखी भाव सूचक। आपको ध्यान से सुनना है इनकी कहानी, और कहानी सुनकर के ही आपको कहानी लिख देनी है। यह नहीं कि जैसा मैं बता रहा हूं या जैसा आप अक्षर हैं वही रट्टा मारें। भगवान कृष्ण के प्रति ये अनुरक्त होकर, यानी कि <clears throat> भगवान कृष्ण की भक्ति में लीन होकर वृंदावन में उन्होंने निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षा ग्रहण कर ली और अपने परिवार का मोह भी इन्होंने उस भक्ति के कारण त्याग दिया।
मरते दम तक वे राधा कृष्ण संबंधी गीत, कवित्त, सवैया लिखते रहे। कवि घनानंद दिल्ली के बादशाह मोहम्मद शाह के मीर मुंशी थे, जैसा कि मैंने बताया। और कहते हैं कि सुजान नाम की एक स्त्री से इनका अटूट प्रेम था। अब वही सुजान वैश्या थी, उससे अटूट प्रेम था और उसी के प्रेम के कारण घनानंद बादशाह के दरबार में बेअदबी करके बैठ गए थे और जिससे नाराज होकर बादशाह ने दरबार से निकाल दिया, जैसा कि बता चुका हूं मैं। और साथ ही घनानंद को सुजान की बेवफाई ने भी बहुत ही निराश कर दिया था। जब उनकी बेवफाई ने निराश कर दिया तो घनानंद की, घनानंद जी प्रेम की पीर के गीत गाने लगे। उनसे वियोगित हो गए, उनसे वियोग व्यथा उससे हो गई और ये प्रेम के पीर के गीत गाने लगे। यानी कि इनके कवित्व सवैयों में दर्द भरा हुआ है, मोहब्बत का दर्द है, प्रेम का दर्द भरा हुआ है। तो वृंदावन चले गए थे और निम्बार्क संप्रदाय में दीक्षित हो गए थे, परंतु वे सुजान को भूल नहीं पाए थे। अपनी रचनाओं में सुजान के नाम का प्रतीकात्मक प्रयोग करते हुए काव्य रचना करते थे। घनानंद मूलतः प्रेम की पीड़ा के कवि हैं, प्रेम की पीर के कवि हैं। वियोग वर्णन में उनका मन अधिक रमा। अब वियोग बात, अगर वियोग श्रृंगार के कोई महानतम कवियों में से हैं तो महान कवि हमारे घनानंद जी हैं। ये प्रेम साधना का अत्यधिक पथ पार कर बड़े बड़े साधकों की कोटि में पहुंच गए थे। यमुना के कछारों और ब्रज की वीथियों, वीथियों मतलब गलियों में घूमते हुए, भ्रमण करते हुए उसी समय ये कभी आनंदातिरेक में हंसने लगते और कभी भावा आवेश में अश्रु की धारा इनके नेत्रों से प्रवाहित होने लगती। नागरीदास जैसे श्रेष्ठ महात्मा इनका बड़ा सम्मान करते थे। मथुरा पर अहमद शाह अब्दाली के प्रथम आक्रमण के समय संवत 1813 में ये मार डाले गए। विश्वनाथ प्रसाद मिश्र के मतानुसार उनकी मृत्यु अहमद शाह अब्दाली के मथुरा पर किए गए द्वितीय आक्रमण में हुई थी। जैसा भी हो, कुल मिला के ये मार डाले गए थे, मतलब इनका मर्डर हुआ था। घनानंद द्वारा रचित ग्रंथों की संख्या इकतालीस बताई जाती। सुजान हित, कृपा कंद निबंध, वियोग वेली इश्कलता, यमुना यश, प्रीति पावस, प्रेम पत्रिका, प्रेम सरोवर, व्रज विलास, रस वसंत, अनुभव चंद्रिका, रंग बधाई, प्रेम पद्धति, वृषभानुपुर, सुषमा, गोकुल गीत, नाम माधुरी, गिरिपूजन, विचार सार, दान घटा, भावना प्रकाश, कृष्ण कौमुदी, घाम चमत्कार, प्रिया प्रसाद, वृंदावन मुद्रा, ब्रज स्वरूप, गोकुल चरित्र, प्रेम पहेली, रस रसना यश, गोकुल विनोद, मुरलिका मोद, मनोर मनोरथ मंजरी, व्रज व्यवहार, गिरिगाथा, व्रज वर्णन, छंदाष्टक, त्रिभंगी छंद, कवित्व संग्रह, स्फुट पदावली और परमहंस वंशावली। जरूरी नहीं है कि आपको ये सब याद हो, चार छः दस जितनी रचनाएं आपको याद हों, कुल मिला के ऊपर की लाइन की जो है इनकी बहुत प्रसिद्ध रचनाएं हैं, वो अवश्य याद होनी चाहिए।
और आपको 10 से 12 रचनाएं याद हैं वो लिख सकते हैं ऊपर से नीचे लाइनों में कि कुछ मुख्य इस प्रकार हैं और बता इनके ग्रंथों की संख्या इकतालीस बताई गई है, कुछ मुख्य इस प्रकार हैं, बस ऊपर से नीचे आप लिख दीजिए, इससे पेज भी भर जाएगा आपकी कॉपी का और आपको अच्छे अंक भी मिल जाएंगे।